अब हमको इसमें स्वादानुसार नमक डाल लेना है हमारी ग्रेवी में और खुदू बहुत ही टेश्टी आ रही है और अब इसमें हमें टमाटर का जो हमने ग्रेवी बना के रखा है पीस के इसे अपने इस ग्रेवी में मिक्स कर देना है और थोड़ा इसमें आपको पानी ड तो चली पांच मुट और वेट कर लेते हैं